देश के चलनी हुए जिगर को मरहम लगाने की एक मात्र आशा इस्थल प्यारे साथियो मुझे बहुत प्रसनता है कि मुझे आज ऐसे लोगों के बीज व्याख्यान का आउसर मिला है जो उस मोड पर खड़े है जहां से उन्हें जीवन संग्राम में कूदना है अभी आपके सामने बहुत सारी चुनोतिया और संगर्ष है ऐसा नहीं है कि आरेश बनने के बाद मेरे संगर्ष और चुनोतिया खत्म हो गए बलकि वो तो अभी शुरू हुए हैं लेकिन उनसे लोहा लिये बिना हम आगे नहीं बढ़ सकते हैं साथियो मुझे नहीं लगता कि मैं अपने इसनातक अनुजोगो कोई मार्गदर्शन दे सकती हूँ या आप में किसी अभुतपूर्व उर्जा का संचार कर सकती हूँ क्योंकि मैं भी आपी की तरह एक जिग्यासु विध्यारती रही हूँ और बिछले कुछ वर्षों में वही सामने आपी की तरह बैठा करती थी जहां आज आप जगमकदारों की तरह इस परिसर को रोशन कर रहे हैं किन्तुमा इतना प्रूर कर सकती हूँ कि यहां सिखाये जाने वाले उस उश्रम उस धैर ये उस मार्गदर्शन उस सक्षिक बातावरण सक्षिकों की वित्वता और अनुसाशन के आवरण को यदी जीवन में उतार लिया जाए तो असंभव कुछ भी नहीं जैसा कि एक साथी ने कहा था वैसे ही मेरी साथ में यही गड़ना है मुझे भी प्रसाशन में आने से पहले यह पता नहीं था कि R.A.S. क्या होता है? वो क्या करता है? स्कूल में साथी लड़कियों ने कहा दिया कहम R.A.S. बनेंगी तो मैंने में नाइंथ क्लास का रिजल्ट आते ही अपने बान मन में पूरे घर में ये सारवेजनी कुद घोशना कर दी कि मैं आरेस बनोगे चुंकि पिताजी सिक्षा अधिकारी रहे हैं इसलिए धीरे धीरे ये पता चला कि हाँ कोई आरेस होता तो कोई बड़ा अफसर है किसी ने ताना मार दिया तो आरेस बनना एक चैलेंज के रूप में ले लिया हम लोग पतंग उडाते थे और पडोस में एक अगरबति का कार खाना था वहां बच्चे चथ पर अगरबतियां बनाते थे मैं और मेरी बहन वहां गए और वहां जाकर मालिक को कहा कि यह से काम क्यूं करवाते हो इनको पतंग उडाने दो ना तो अंकल वोले कि तू कौन सी कलेक्टर लग रही है यहां पर मैंनों सुझा एक कलेक्टर कौन सी तोब होता है और अगर यह कोई तोब होता है तो एक गोला तो मैं भी दागूंगी धिरे धिरे परिवेश बढ़ा लोगों से जुडाव बढ़ा एकारे सधिकारी के अधिकार दाइत्व और दाइरे को समझा और फिर खुद ये अंदर झाका तो देखा और पाया कि हां मैं किसी काम को योजना बद्ध तरीके से कर सकती हूं किसी बात के पक्ष और पर विचार कर सकती हूं नेत्रित वक्षमता भी है अपनी बात दूसरों तक संप्रेशित कर सकती हूं मम्मी और चाची का जगड़ा हो जाता तो उन्हें मना भी लेती हूं और दादी का आशिरवात तो है मैं आरेस बन सकती हूं मैं आरेस बनूं और तब मैंने सोचा कि न यहीं सम्मिलित कारण और घटनाएं हैं जिनके परिणाम सुरूप मैं आज यहां आपके सामने उपस्तित हूं यह सब कहने का मेरा मकसद सिर्फ और सिर्फ इतना ही है कि आप सब यह करें कि आप आरेएस ऑी डियुमन ना चाहते हैं अपना उद्थियूय निश्चित करें आपके भी आरेएस ऑी एईस बनने के मेरी तरह अनेक कारण और बहुत सारी प्रेरणाें हो सकती है लेकिन अब समय ये है कि समय रहते उनको पह जाए रिजल्ट आने के पांच साथ महिने तक मुझसे एक सवाल बार बार पूछा गया और शायद उसी सवाल का जवाब देने के लिए आज भी यहां बुलाया गया है कि आपकी सफलता का रहस्य क्या है उसका मूल मंत्र क् साथियो और मेरा जवाब हर बार गुमा फिरागर एक ही होता है परिश्रम परिश्रम और परिश्रम लेकिन ये समय बत्त सकारात्म को लक्षोन मुखी होना चाहिए टौपर कोई भी हो सकता है आउशकता सिर्फ लगन महलत और धहरी की है थोड़ा संक्षेप में बात करते ह हुए अब मैं आते हूँ परिक्षा के बिवित इस तरों पर जैसा कि आप सभी को पता है परिक्षा के तीन स्क्षेप में चर्चा करूंगी प्रारंभिक इस तर पर प्रारंभिक परिक्षा के लिए एक-एक बिन्दू की तयारी के लिए सटीक और सपष्ट तयारी की और बिना किसी शॉट कट की उमीद लगाए करने चाहिए जिस वेक्ति ने कभी हाती नहीं देखा है अचानक उसके सामने अगर हाती आये तो क्या होगा दर जाएगा इसलिए आप पिछले वर्षों के चाहे प्रारमित परिक्षा हो चाहे उख्ये परिक्षा हो पिछले अपने दर को दूर भगा अक्सर विध्यारती इसा समंझस में रहते हैं कि तयारी कहां से शुरू करें कैसे शुरू करें मेरे हिसाब से नोवी दस्वी की मानक पाठ्थे पुस्तकों जैसे NCRT बूक्स इन से सबसे पहले अपना आधार मजभूत बनाए और इसके साथ ही कि राज इस्तर के समाचार पत्र या और और किसी एक मासिक पत्रिका का नियमित अध्यन करें जो बिंदु समझ में नहीं आए उन्हें याद करने के लिए नोट्स बना ले और परिक्षा से पूरू उनका अधिकादिक रिविजन करें ये थी प्रारंभिक परिक्षा मुख्य परिक्षा की बात करें ूख्ये परिक्षा वास्तों में इस परिक्षा का निर्णायक चरण है जिसका इस परिक्षा में 88 प्रतीशत्ययोगदार है और यहां ज्यान दीजीगा यहां उत्तर की कसावट और उसका सर्वतन प्रस्तूति करण ही कामयाबी का मूल मंत्र है मुख्य परिक्षा से पहले इन प्रश्णों पर विचार करें कि परिक्षा का पठ्थे क्रम किस प्रकार का है पैटर्न किस तरीका का है सवाल पूछे जाने का ट्रेंड क्या रहा है मानक पाठ्थे सामगरी कहां से और कैसे मिलेगी उत्तरलेखन के लिए रणनीती और समय प्रभंदन कैसे करना है पूर्व में सफल रहे अब भरतियों कि क्या रणनीती रही है कितनी महनत जरूरी है कितनी मूवीज और पार्टियों में नहीं जाना है कितनी गपे एक्जाम के बाद के लिए छोड़नी है वाटसप को मुबाईल में कब तक अनिस्टोल रखना है इन सभी प्रश्णों के सवाल आप खुद खोजे और अगर नहीं मिले तो आप कुलपती महुदय को धन्यवाद दे कि उन्होंने इसका समाधान करवा दिया दोस्तों वास्तों में प्रतेक अभ्यर्ती प्रतेक विध्धार्ती के पढ़ने का तरीका उसके सोच की गहराई पारिवारिक परिस्थितियां और समय की उपलब देता अलग-अलग होती है अगर आप इन सवालों के जवाब खोज लेते हैं तो आपकी आधी समस्या का समाधान हो जाएगा अब बात करती हूँ साक्षातकार की जैसे कि पुष्पा जी ने कहा था कि साक्षातकार आपकी ज्यान का नहीं अभितु आपके व्यक्दित्व का परिक्षन है साक्षातकार में सामान्यत है एक अभ्यर्थी की मानसिक सजगता ध्यान दीजिगा मानसिक सजगता समिक्षात्मक दृष्टिकोण नेत्रित्व निर्नैक्षमता रूची की विवद्धिता, सामाजिक संगठन की योगिता, बौधिक और नैतिक इमानदारी और इसके अलावा आसपास की गड़नाओं में आसपास की परिवेश में घटित हो रही गड़नाओं में अभी रूची और द्रिश्टिगोन की गहन जाज होती है सभी प्रशनों का उत्तर देना एक अच्छे साक्षातकार का प्रतीक नहीं है और कुछ प्रशनों का उत्तर ने देना विगड़ने का परिचाएक भी नहीं है यह तोसा मने आ रही आपकी अवधारणाओं आपके हाउभाव पर आधारित है महत-पपुर्ण यह नहीं कि कितने प्रश्णों का उत्तर दिया। आपई तू यह है कि उत्तर किस प्रखार दिया। अक्सिर विद्धार्ति मुझे से पूछते हैं कि मैठम शाक्षातकार में- शाक्षातकार के लिए काश्मे जाने से पूर्व क्या करें। दरवाजा खोल के अनुमति कैसे मांगे हिंदी में मांगे गंगरेजी में मांगे कुरसी पर उनके कहने पर बैठे है कि खुद बैठ जाए बैठते वक्त हाथ टेबल पर रखे पाउं पर रखे सिर पर रखे कहां रखे लडगे पूछते हैं कि मेडम टाइ लगाएं टाइ के साथ कोट भी पहने क्या शेविंग करें या नहीं करें और लड़किया भी पूछती है कि साड़ी पहने सूट पहने सूट पहने तो मैचिंग का ब्लाउस पहने क्या मैचिंग की नेल पोलिश जैंडल earrings, purse, bangles ब्लाब ब्लाब लेकिन अगर चट्चा गरे तो ये एक ऐसा विशय है जिस पर पूरा दिन खर्च किया जा सकता है लेकिन अगर मेरी माने संग्शेप में मेरी माने तो आप तो बस अगर आपको लगता है कि आपकी तैयारी अच्छी है आपकी विशय पर पकड़ है आपने जो अपने हिसाब से कपड़े पैने हैं उनमें आप सुविधा चनक महसूस कर रहे हैं और उन से आपके शरीर का आत्मविश्वास जलग रहा है अगर आपको लगेगी आपने अपने माता-पिता का आशुरवाद ले लिया है इश्वर में आपकी आस था है और दादी और नानी ने कह दिया कि जा बेटा कलेक्टर बनके ही आई तो आप तो बस दरवाज आप खोलिए और मुस्कुरात होई अंदर गुश जाईए अभी आपका बायो डेटा देखा जा रहा है एक प्रश्ण आपकी होबी से अगला ग्रेजुएशन के विशय से अगला करंट नौलेज से और क्रमशे प्रश्णों का सिलसिला और अगर आपने अंत तक अपनी संप्रेशनियता अपनी समझ अपनी ग्रहर शीलता अपने नेत्रत्व को बनाए रखा अपने आत्मविश्वास को बनाए रखा है तो आप उसी तरह मुस्कुराते हुए बाहर आकर भेरू जी वोमिया जी पितर जी जिनको भी आपने याद किया था उनको धन्यवाद दे सकते हैं और अगर कोई साथ ही चाहे तो खोड़े के अन्मान जी मैं सवामनी की तयारी भी कर सकता है क्योंकि मैं ये गारंटी रहती हूँ कि जीत आपकी है शर्ट इतनी है कि सवामनी का निमंत्रण मुझे मिलना चाहिए तो ये तो बात हुई परिक्षा के विवित इस तरों की अब मैं परिक्षा में सफलता की क्या प्रक्रिया है उस पर और उसमें क्या ध्यान रखी जाने वाली और साथानिया मरतने वाली बाते हैं उन पर चर्चागरू बहुत संक्षेव में चुंकि अपनी ये जो सफलता की प्रक्रिया इसको मैं एक क्रिशी के रूपक से बताना चाहूंगी अगर मैं बोल रही हूँ और आपको लगता है कि समय जादा नहीं हो रहा और आप बोल नहीं हो रहें तो एक बार तालिया बजा कर स्वागत करें तो क्रिशी के रूपक से समझाना चाहूंगी क्योंकि अब राजस को विभाग से जुड़ गई हूं तो क्रिशी बीज, फसल, पटवारी, गिर्दावर इन से दिन भर सामना होता रहता है तो उधारिन भी वैसी देने लग गई हूँ दोस्तों किसी भी बीज के अंकूरण, उसकी व्रिद्धी, इस्थाईतवर, फल, फूल, सहीत, पूरा व्रक्ष बनने में ही सफलता की प्रक्रिया नहीं थे किसी भी बीज के अंकूरण के लिए सर्व प्रथम और सर्वादिक महत्वपूर्ण योग्यता है, उस बीज का अंकूरण योग्य होना इसलिए सबसे पहले अपने अंदर जहांके, एक बार एक पागल आईने में खुद को देखकर कह रहा था कि यार इसको कहीं देखा लगता है बहुत देर टेंशन में सोचने के बाद वह बोला, धत तरीकी, अरे ये तो वह ही है जो उस दिन मेरे साथ बाल कटवा रहा था ये तो खैर पागल था लेकिन हम जैसे पढ़े लिखे और स्वस्त चित व्यक्ति भी खुद को नहीं पहचानते हैं, अपने भीतर नहीं जांक पाते हैं रास्ता में अगर कंकडी कंकड हो और अगर अच्छा जूता पहना हो तो उस पर चला जा सकता है लेकिन एक अच्छे जूते में भी अगर कंकड हो तो रास्ता चाहे कितना ही पढ़िया क्यों नहीं हो, उस पर कुछ कदम चलना ही है मैरे कहले का मतलब इतना ही है कि पहले बाहर की चुलोतियों से पहले खुद की कमजोरियों से जीते लड़ें बीच के अंकूरण के बाद अंकूरण के लिए आउशकता होती है उपजाओ भूमी की और मुझे नहीं लगता कि प्रतियोगिता के दोर में उपजाओ बन के मामले में राजस्थान विश्व विद्ध्याले का कोई सानी होगा यहां का मार्गदर्शन आपके लिए सदेव बत्ध प्रदर्शन का कार्य करता रहेगा आपको अपने तयारी के लिए लक्ष प्राप्ति के लिए जहां कहीं भी किसी भी कोचिंग संस्थान महाविध्याले अत्वा व्यक्तिकत मार्ग दर्शन के लिए कहीं भी अपने आपको समर्बित करें तो उस भूमी का उपजाउपन जाच ले क्योंकि कई बार योग के वीज भी अनुपजाउपन भूमी के अभाव में अंकूरित नहीं हो पाते हैं बीज के अंकूरण के पश्चात आउशकता होती है खाद, कीट नाशक और उत्प्रेर कोगी विध्यार्थी के लिए खाद का काम करते हैं उसकी कक्षा, उसकी पुस्तके, उसके मित्र, उसका जो पढ़ाई का आसपास का माहोल है वो उसके गुरुजन जो उसे एकागृता और ज्ञान संचे की बिधी प्रदान करते हैं एकागृता पर थोड़ा सा कुछ विध्यार्थी ऐसे होते हैं जो पढ़ते हुए टीवी, रेडियो चलाते हैं, एफम चलाते हैं और कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो कान में इयरफोन डालकर म्यूजिक सुनते हैं फिर पढ़ाई करते हैं और अगर पास में बड़ोस में कोई शादी हो रही है और आत्री जागरन हो तो तो उन्हें डिस्टर्बेंस होता है सर मैं अपना उधारन देना चाहूंगी कि मेरे घर के इस तरफ मंदिर है और इस तरफ मस्जिद सुबा उठते ही इधर से घास खाये गई या दूद भी ए गवाल छोटो सो मेरो मदन गोपाल शुरू हो जाता था तो उधर ला इला इलिल्ला मुहम्मद अल्रसुलिल्ला के साथ शाम धरती थी बारात भी उधर से ही जाती थी सतराम के जैकारे में लेकिन मैं आपको बता दू कि मैंने अपनी पूरी पढ़ाई अपने घर की छत की तरफ जाने वाली उस आखरी सीड़ी पर बैठ कर की थी और मुझे हर दरे के शोरगूल में एकागरता का इतना अभ्यास हो गया था कि पता ही नहीं चला कब होली की गैर निकल गई और कब धोल ताशों के साथ महरम के ताजी है पढ़ते वक्त मुबाईल बंद रखे अगर वाटसिप, मेसेंजर और फेस्बुक नहीं चलेगा तो एकागरता में बृध्धी होगी लेखन शेली में सुभार होगा और तोप 50 में आने की समझावनाएं भी बढ़ सकते हैं मेरे बात करें तो मैं बताओं मैंने मुबाईली नहीं रखा था यहां बेठे मेरे साथ ही इस बात के गवा है कि मैंने इंड्रोइड मोबाल ओडियस में आके खरीदा था और अब वाटसिप पर जुड़ने वाली मैं अपने बैच की आखरी मेंबर थी कीटनाशकों की बात करते हूं इसके बाद जिस प्रकार पोधे की जड़ों के दीमक और पत्तों के एक कीड़ा लग जाता है उसी प्रकार एक विध्यारती के भी भैरिये के लालच का महनत के आलस्य का सादगी के विलासिता का और पढ़ाई के बटकाव का घुन लग ही जा आधना के तपो बलके ओज को परिवर्दित कर देता है इसलिए अपने आपको अनुसाशित बनाए व्यवस्तित बनाए अपना खाना पीना जागना सोना यह सब सहियत बनाए और इसके लिए गीता का एक शलोग मेरी प्रेरिना रहा है कि युकता हार दिहार से युकत सर्व हो उचित हो और अगर आप इस अनुसाशन को इस ओचित्य को बनाए रखते हैं तो आपके लक्ष की पवित्रता को सुरक्षा मिलती रहेगी पौधे की व्रिद्धी के लिए आउशक्ता होती है डी एपी और यूरिया जैसे उत्प्रेरगोंगी यह उत्प्रेरित भी दो प्रफार के होते हैं एक तो वे जो पव्रिद्धी तो करते हैं कि तो उसमें ऐसे विकार उत्पन कर देते हैं जीने हम आज कल सबजी और गेहूं-बे कीट-नाशकों के दुष्प्रभाव के रूप में देखते हैं और दूसरे वे उत्प्रेरक जो पोधे में प्राकृतिक हार्मोंस को संदूरित करते हुए उसे स्वस्थ और लाबगायक वृत्ती प्रत्राइब विध्यार्ति की जीवन में भी दो प्रकार के उत्वरे रख होते हैं कि 2008 की परिक्षा में अंतिम रूप से चाइनित नहीं होने पर मुझे किसे ने कहा कि तू तो केवी की नोकरी से संतोष कर ले यारेस बनना तेरे बसकी बात नहीं है तो एक दूसरे मित्र ने कहा कि गिरको करने कंथडा हिरण कशो घी खाए आख चरे और पून भगे घोड़ा श्यूं आगो जाए कि हिम्मत कर हुमकार भर हिरण कौन सा घी खाता है लेकिन घोड़ों से आगे जाता है एक था उच्प्रेरण और दूसरा था दूश्प्रेरण दूश्प्रेरण ना स्वें करे ना दूसरों के दूश्प्रेरण का शिकार हो अपने मुकाम अपने उसूल खुद ताई करे और हर बार लोगों की अबेक्षाओं पर खरा उतरने की कोशिश ना करे एक बार रात के समय एक दुकानदार बंद करने ही वाला था कि ये कुत्ता उसके पास में आया कुत्ते के मुँ में थेली थी और उसमें कुछ समान की लिस्ट थी दुकानदार में थेले ली उसमें समान डाला बाकी पैसे डाले और सामने रख दी कुट्टे ने थेले मूँ में उठाई और चल दिया दुकानदार से रहा नहीं गया वाश्चरी चकीत होकर कुट्टे के पीछे पीछे गया ये जानने के लिए कि इतने समझदार कुट्टे का मालिक कौन है कुट्टा कुछ देर बस स्टॉप पर खड़ा रहा बस आई उसमें चड़ गया कंड़क्टर पास आते ही उसने गर्दन आगए कुछ पैसे और घर का पता था कंड़क्टर ने उसे टिकर दे दी बाकी पैसे बेल्ट में वापस रख दिये जो ही अपना स्टॉप नजदीक आया कुछ बस में आगे की दरफ आ गया और पूछ हिला कर इशारा किया बस रुखने पर कुछ उतर गया और आगे चल दिया दुकांदार भी उसके पीछे पीछे चला कुछ ने अपने पैर से दो तिन बार दरवाजा खट-कटाया मालिक बाहर निकल कर आया और उसने लाठी से कुट्टे की पिटाई की आप सूच रहे होंगे की क्यों मालिक भी सूच रहा था उसने पूछा इसका कारण तो मालिक ने कहा बत्तमीज ने सारी नींड खराब कर दी चापी लेके नहीं जा सकता था घड़ा कहेंगा मित्रों जीवन की सच्चाई भी यही है लोगों से लोगों की आपसे अपेक्षाओं का कोई अंत नहीं है जरा से आप चुके कि आप में बुराईया निगाल देंगे और बिचली सारी अच्छाईयों को भूल जाएंगे इसलिए आप तो बस अपना कर्तब भी कर्म करें आगे बहुत सी कठिनाईया है माजी तेरी कश्टी के तलबदार बहुत है माजी तेरी कश्टी के तलबदार बहुत है इस पार कुछ मगर उस पार बहुत है जिस शहर में खोली है तूने सीशे की दुकान उस शहर में पत्थर के खरिदार बहुत है लेकिन अगर आपने इश्चे कर लिया है कि आपको इस कठिन रहा पर चलना है अगर आपने सोच लिया है कि अब जलेपी की तरह इसमें उलच ही कहे है तो फिर क्यों न चाशनी में डूब कर जिंदगी का मजा लिया जा मेरे कहदे का बतला भी इतना ही है कि अपनी महनत को सफलता के मुकाम तक पहुचाईए अपना संबल खुद बनिए अपनी तारीफ खुद करिए बुराई करने के लिए तो पूरा जमाना बैठा है जिन लोगों की नजरों में बुरे हैं आप कहदे उने कि मैं नित्रदान कर सकते हैं अपने असपास के परिबेश में केवल उन्ही तप्व को प्रविष्ट होने की अनुमती दे जो सकारात्मक हो, विचारात्मक हो, बोधात्मक हो, सही दिशा देने वाले हो अन्यता आपके मस्तिश्क में क्रोध, इर्शा और द्वेश के रासाइनिक दुश्प्रभाव दिखने लगेंगे जो आपकी सोने की ठाली में पीतल की मेक जैसे अशोबनी ये लगी है तो अन्त की और बढ़ते हुए मैं अब कहूंगी कि इन सभी तत्वों के साथ अब एक तत्वों और बच जाता है और वो है जीवनदाई जल जिसकी आवशक्ता पोधे को व्रक्ष बनने तक रहती है यह जल कहीं से भी पोधे को मिल सकता है वर्शा से ओ से भूमिगत जल के स्वते परासरन से गुये से कुंड से नल से पाइप से जहां से भी मिले यह मिलना चाहिए और जल के समंकक्ष विध्यार्थ के लिए रखा जा सकता है नियमित अध्यन को जब तक आपके सपनों की जड़ों को नियमित अध्यन का पवित्र जल सीचता रहेगा तब तक आपके सपनों के पंकों में उडान रहेगी जुनून में जान रहेगी जड़े जमीन से जुड अगरी बात कहते हुए सवाप्ति की और कि इस पात पर गोर कीजेगा कि विश्वास की जड़े कमजोर हो तो माता पिता की आशिरवाद का जल ले दिशाप्रम हो तो दृष्टिकोन की जड़ों को गुरुजनों के मार्गदर्शन के जल से सीचे भटकाव की भूक भढ़के तो एकागरता की जड़ों को आत्म चिंतन के जल से पोशित करे धैर ये धीरज धरने से इनकार करने लगे तो मानस की जड़ों को आध्यात्म की जल से सीचे और सबसे महत प्रपोन अपने सपनों की सुनहरी जड़ों को सगारात्मक सोच के जल से सदेव सीचते रहे सफलता मजबूर होकर कामयाबी का मीठा फल आपकी महनत से तयार किये गए व्रक्ष पर प्रसपूटित कर देगी जिसके बाद उसके संबर्धन और संबरक्षन की जिम्बेदारी दुनिया अपने आप ले लेती है तो आईए तो आईए सफलता का प्रसाद पाने के लिए महनत के इस महायग्य में अपने श्रम की समीधा धैरिय की धूप अध्यन की आहूती और लक्ष की लो से अस्तित्व की अगनी प्रज्वलित करते हैं और कुछ नया कुछ मौलिक कुछ बहतर करने का संतल पर गरते हैं मैं आशा करती हूँ कि शिंग रही इस विश्व विध्याले से आप में सही कोई छात्र या छात्रा ऐसे इसी ही तरह अपनी सफलता की कहानी बाटे अपने अनुभाव बाटे और मैं यही बैठकर सुनू गर्ब करूं औ और बुछ नया सिखूं और अगर हो सके तो चाहि के साथ कंग्लीजन करते हुए अधिक वोट ओफ थेंक्स दूं तो मेरी शिपकामना बस इतनी ही है कि आपका पथ प्रशस्त हूं लक्ष उन्नत हूं गति अबाद रहे संगच़द्वं संवदद्वं संभू मनांसी जानत और सक्री नेट्रत्व से संसकारों की नीव पर समर्पण के खंबों के सहारे सोम्मेता के साथ खड़ा ये राजस्तान विश्व मिर्धाले का महल अपनी आस्था और विश्वास के साथ सदेव पुश्पित और पल्लवित होता रहे इसे के साथ धन्यवाद बहुत बहुत खड़ा ये खड़ा से साथ खड़ा ये राजस्तान विव पुश्पित बहुत झाल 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 झाल